हेलो फ्रेंड, Vidhi Gyan चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों सीआरपीसी पार्ट फाइव वीडियो में अजमानती अपराध में कब जमानत ली जा सकती है जानेंगे, समझेंगे। दोस्तों वीडियो पूरी सुनना और समझना, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। अजमानती अपराध की दशा में जमानत, दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा चार सौ सैंतीस के अनुसार सबसे पहली बात, जब कोई व्यक्ति जिस पर अजमानती अपराध का अभियोग है या जिस पर यह संदेह है कि उसने अजमानती अपराध किया है और पुलिस थाने के भाषादक अधिकारी द्वारा वारंट के बिना गिरफ्तार या निरुद्ध किया जाता है या उच्च न्यायालय या सत्र न्यायालय में भिन्न किसी भी न्यायालय में हाजिर होता है या लाया जाता है, तब वह जमानत पर छोड़ा जा सकता है। किंतु सबसे पहला शर्त है, यदि विश्वास करने के लिए उचित आधार प्रतीत होते हैं कि वह मृत्यु या जीवन करवा से दंडनीय अपराध का दोषी है तो वह इस प्रकार नहीं छोड़ा जाएगा। और दूसरी शर्त है, यदि ऐसा अपराध कोई संज्ञेय अपराध है और ऐसा व्यक्ति मृत्यु, आजीवन कारावास या सात वर्ष या उससे अधिक के कारावास से दंडनीय किसी अपराध के लिए पहले दोषित किया गया है या वह किसी तीन वर्ष या अधिक परंतु सात वर्ष से अधिक नहीं कारावास से दंडनीय संज्ञेय अपराध के लिए दो या अधिक अवसरों पर पहले दोषित किया गया है तो वह इस प्रकार नहीं छोड़ा जाएगा। परंतु यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई गई है, परंतु सोलह वर्ष से कम आयु का या कोई स्त्री या कोई रोगी या कोई शिथिल अंगों वाला व्यक्ति जो इस प्रकार के अपराध का अभियुक्त है, जमानत पर छोड़ दिया जाएगा। इसके दूसरा परंतु ये कहता है कि केवल इस बात के लिए कि अभियुक्त की आवश्यकता अन्वेषण में साक्ष्यों द्वारा पहचाने जाने के लिए हो सकती है, जमानत मंजूर करने से इनकार करने के लिए पर्याप्त आधार नहीं होंगे यदि वह अन्यथा जमानत पर छोड़ दिए जाने के लिए हकदार है और वह वचन देता है कि वह ऐसे निर्देशों का जो न्यायालय द्वारा दिया जाएगा अनुपालन करेगा। तीसरा परंतु ये कहता है या और भी कि उस व्यक्ति को यदि उसके द्वारा ऐसा अपराध करना आरोपित है जिसमें मृत्युदंड, आजीवन कारावास या सात वर्ष से अधिक की सजा से दंडनीय है, तो न्यायालय द्वारा लोक अभियोजन यानी जो पीड़ित का जो वकील होते हैं उनको सुनवाई का अवसर दिए बिना इस उपधारा के अधीन जमानत पर नहीं छोड़ा जाएगा। धारा चार सौ सैंतीस की दूसरी बात, यदि ऐसे अधिकारी या न्यायालय यथास्थिति अन्वेषण यानी जांच या विचारण के लिए किसी प्रक्रम में किसी स्टेज पर यह प्रतीत होता है कि यह विश्वास करने के लिए उचित आधार नहीं है कि अभियुक्त ने अजमानती अपराध किया है, किंतु उसके दोषी होने के बारे में और जांच करने के लिए पर्याप्त आधार हैं, तो अभियुक्त धारा चार सौ छियालीस का के उपबंधों के अधीन रहते हुए और ऐसी जांच लंबित रहने तक जमानत पर या ऐसे अधिकारी या न्यायालय के सविवेक अनुसार इसके पश्चात उपबंधित प्रकार से अपने हाजिर होने के लिए प्रतिभू रहित बंधन पत्र निष्पादित करने पर छोड़ दिया जाएगा। धारा चार सौ सैंतीस की तीसरी बात, जब कोई व्यक्ति जिस पर ऐसे कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की या उससे अधिक की है, दंडनीय कोई अपराध या भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ के अध्याय छः, अध्याय सोलह या अध्याय सत्रह के अधीन कोई अपराध करने या ऐसे किसी अपराध का दुष्प्रेरण या षड्यंत्र या प्रयत्न करने का अभियोग या संदेह तो उपधारा एक के अधीन जमानत पर छोड़ा जाता है तो न्यायालय शर्तें अध्यारोपित करेगी। सबसे पहला शर्त ये होगा कि ऐसा व्यक्ति इस अध्याय के अधीन निष्पादित बंधन पत्र की शर्तों के अनुसार उपस्थित होगा। दूसरा शर्त ये होगा कि ऐसा व्यक्ति उस अपराध जैसा जिसको करने का उस पर अभियोग या संदेह है वैसा अपराध नहीं करेगा। और तीसरा यह है कि व्यक्ति उस मामले में तथ्यों से अवगत किसी व्यक्ति को न्यायालय या किसी पुलिस अधिकारी को मामले के तथ्य प्रकट न करने के लिए मनाने वास्ते प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष उत्प्रेरित धमकी या वचन नहीं देगा या साक्ष्य को नहीं छेड़छाड़ करे। इसके बाद धारा चार सौ सैंतीस की चौथी बात, उपधारा एक और दो के अधीन जमानत पर किसी व्यक्ति को छोड़ने वाला अधिकारी या न्यायालय ऐसा करने के अपने कारणों या विशेष कारणों को लेखबद्ध करे। इसके बाद धारा चार सौ सैंतीस की पांचवी बात, यदि कोई न्यायालय जिसने किसी व्यक्ति को उपधारा एक या उपधारा दो के जमानत पर छोड़ा है ऐसा करना आवश्यक समझता है तो ऐसे व्यक्ति को गिरफ्तार करने का निर्देश दे सकता है। धारा चार सौ सैंतीस की छठी बात, यदि मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय किसी मामले में ऐसे व्यक्ति का विचारण जो किसी अजमानती अपराध का अभियुक्त है उस मामले में साक्ष्य लेने के लिए नियम प्रथम तारीख से साठ दिन की अवधि के अंदर पूरा नहीं हो जाता, तो यदि ऐसा उक्त संपूर्ण अवधि के दौरान अभिरक्षा में रहा हो तो जब तक ऐसे कारणों से जो लेखबद्ध किए जाएंगे मजिस्ट्रेट अन्यथा निर्देश न दे वो मजिस्ट्रेट को समाधान पद जमानत पर छोड़ दिया जाए। इसके बाद धारा चार सौ सैंतीस की सातवीं बात यह कहता है कि यदि जमानती अपराध के अभियुक्त व्यक्ति के विचारण के समाप्त हो जाने के पश्चात और निर्णय दिए जाने के किसी समय न्यायालय को लगता है कि अभियुक्त के ऊपर यह अपराध साबित नहीं हो रहा है, कोई साक्ष्य नहीं है, तो न्यायालय निर्णय सुनने के लिए, कोर्ट के समक्ष हाजिर होने के लिए अभियुक्त व्यक्ति से प्रतिभू रहित बंधन पत्र उसके द्वारा निष्पादित किए जाने पर उसको छोड़ दे। दोस्तों, अभी आपने CRPC Part-V वीडियो को सुना और समझा। दोस्तों, पिछले पार्ट के वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और सारे पार्ट को एक साथ देखने के लिए आप लोग प्लेलिस्ट में भी जाके सारे पार्ट को एक साथ देख सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों, लाइक करो, अपने फ्रेंडों में भेजो उनको। कोई बात अगर कोई वर्ड समझ में नहीं आए तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में दोस्तों, Vidhi Gyan चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, बेल आइकन घंटी को प्रेस जरूर कर देना ताकि अगला वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए।